जी अस्सलाम वालेकुम। Hope so you are all doing well. My name is Mahwish Majeed and I am a virtual assistant. और आज का टॉपिक जो है वो हमारा ये है कि Alibaba पर जो बायर अकाउंट और सेलर अकाउंट जो बनाते हैं वो किस तरह से बनाते हैं और इनमें क्या डिफ्रेंसिएशन है। एक्चुअली बायर अकाउंट जो है ना वो फ्री है, ठीक है। Alibaba पर बायर अकाउंट बनाना हो तो वो फ्री है, उसको कोई भी पे, पे नहीं करना पड़ता। अदर देन डैट अगर हम सेलर अकाउंट बनाएंगे तो डेफिनेटली हमें पे करना पड़ता है। uh, सबसे पहले तो मैं बायर अकाउंट कैसे बनाते हैं मैं आपको वो बता देती हूँ कि स्टेप बाय स्टेप मैं गाइड करती हूँ। सबसे पहले आपने राइट करना है गूगल पे Alibaba डॉट कॉम। देन आपके पास बहुत ज़्यादा ये वेबसाइट्स आ जानी है। लाइक ये देखें आपके पास आ, ये देखें Alibaba official site dot com, ठीक है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास ये ऑफिशियल Alibaba की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ये आपको टॉप पे शो हो रहा है साइन इन ज्वाइन फ्री, ठीक है। आप बायर अकाउंट बनाने जा रहे हैं तो आप इसको साइन इन कर सकते हैं फेसबुक के साथ भी, गूगल के साथ भी, लिंक्डइन के साथ भी और इंस्टा के साथ भी। लेकिन मैं ये रिकमेंड नहीं करूँगी बिकॉज़ ये आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे तमाम अकाउंट बनाए गए हैं। सो दैट्स वाई आपको जो है ना ये प्रोफेशनल अकाउंट बनाना होगा। और यानी आप फिर क्या करेंगे, साइन इन पे क्लिक करेंगे। साइन इन पे क्लिक करेंगे तो ये देखें अभी हमने अकाउंट का ईमेल और पासवर्ड एंटर नहीं किया, जस्ट आपने ज्वाइन फ्री पे क्लिक करना है और अगले पे नेक्स्ट पेज पे आपने इसको ओपन कर लेना है। अभी ये देखें जब ओपन करेंगे ना ज्वाइन फ्री पे क्लिक करके तो इस तरह का पेज, इस तरह का फॉर्म ओपन होगा। आपने इस फॉर्म को किस तरह से फिल करना है, यहाँ पे आपने कंट्री सेलेक्ट करनी है जिस भी कंट्री में से आप बिलोंग करते हैं, like I am from Pakistan, okay. So यहाँ पे बायर अकाउंट या सेलर अकाउंट, बायर अकाउंट अगर आप बनाना चाह रहे हैं तो बायर अकाउंट सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। ईमेल आप एंटर करेंगे जिस ईमेल पे आप यानी कि बनाना चा, चाह रहे हैं, ठीक है, वो ईमेल एंटर करेंगे। पासवर्ड अपनी मर्ज़ी से राइट करेंगे लेकिन स्ट्रॉन्ग पासवर्ड हो। उन्होंने पासवर्ड की शर्त भी बताई है कि सिक्स टू ट्वेंटी करेक्टर होने चाहिए, only consist of letter, number and symbol, mix होना चाहिए सबका ना, और at least two of following letter and number and symbol, ये तीनों में से तकरीबन दो तो एटलीस्ट होने चाहिए, ठीक है। स्ट्रॉन्ग पासवर्ड फिर ही बनता है। कंफर्म पासवर्ड पे दोबारा अगेन वही वाला पासवर्ड आप एंटर करेंगे। उसके बाद कंपनी नेम आप राइट करेंगे, कोई सी भी राइट कर सकते हैं, इट्स अप टू यू, ये आपकी चॉइस है, ठीक है। फुल नेम आप अपना राइट करेंगे, ठीक है। उसके अलावा नंबर आप अपना राइट करेंगे जिस नंबर पे आप अकाउंट बनाना चाह रहे हैं, ठीक है, और उसी नंबर पे ओटीपी वगैरह या अगर कोई अपडेट आती है तो उस नंबर पे, या अकाउंट समटाइम आपका जो है वो आपको पासवर्ड नहीं आइडिया हो रहा होता तो हम फ़ोन के ज़रिए, फ़ोन नंबर के थ्रू इसको बैकअप कर सकते हैं। अच्छा, वेरिफिकेशन में आपने क्या करना है कि इसको ना जस्ट यहाँ से स्लाइड करना है, तो नेक्स्ट ऑनवर्ड यहाँ पे टिक करके तो एग्री एंड रजिस्टर पे जब आप क्लिक करेंगे ना तो उसके बाद ना आपको एक कोड आपकी इसी ईमेल पे जो आपने यहाँ एंटर किया वहाँ पे चला जाएगा। आपने ईमेल को ओपन करना है, ठीक है, वहाँ से वो कोड कॉपी करके तो यहाँ पे आके ना तो जो बॉक्स बना होगा उन्होंने कहना है यहाँ पे पेस्ट कर दें। आपने वहाँ पे पेस्ट करके ना तो यानी कि सेलेक्ट पे क्लिक करना है तो आपका अकाउंट बन जाएगा। मैंने क्यों नहीं बनाया, क्योंकि मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ। मैं अपना बता देती हूँ साइन इन करके। जस्ट ये है कि मैंने ऑलरेडी बना लिया हुआ है इसको। अब ये देखिए मैंने साइन इन पे जस्ट मैं आ, आपने जब अकाउंट आपका रेडी हो जाना है तो आपने साइन इन किस तरह करना है, ये देखिए मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ उसको। आपने साइन इन पे क्लिक करना है जस्ट, और जस्ट वन क्लिक से आपका यानी कि ये देखें अकाउंट, ईमेल और पासवर्ड। तो ये देखिए मेरा अकाउंट जो है वो ऑलरेडी लॉग इन है। सो that's why मुझे ज़रूरत नहीं थी कि मैं दोबारा से बनाती। बाकी आ, मैंने आपको बताया कि alibaba पर हम बायर अकाउंट कैसे बनाते हैं। अभी हम देख लेते हैं सेलर अकाउंट किस तरह से alibaba बना पर हम बना सकते हैं। देखिए मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि सेलर अकाउंट जो है ना वो उसके पैसे होते हैं, वो पे पेमेंट करनी पड़ती है alibaba को, अदर देन डैट वो नहीं, अकाउंट फ्री में नहीं बनता। फ्री में आ, मिल तो जाता है लेकिन इतने फीचर्स नहीं होते और कुछ देर के लिए मिलता है। सो लिमिट होती है। सो that's why recommend किया जाता है कि अगर आप एज अ सेलर जा रहे हैं alibaba पर अकाउंट बनाने तो आप डेफिनेटली फिर पेड मेंबरशिप लें। अभी मैंने लिखा alibaba सेलर अकाउंट, ओके। यहाँ पे मैंने ना इसकी इस वेबसाइट पे चले जाना है alibaba डॉट कॉम। देन आपने यहाँ पे देखा कि ये आपको जस्ट इन्फॉर्मेशन बताएगा, नई से नई नित नई इन्फॉर्मेशन जो है ना यहाँ से हमें मिल सकती है। उसके बाद यहाँ से सोल्यूशन भी किसी भी चीज़ का मिल सकता है, यानी alibaba की तमाम इन्फॉर्मेशन यहाँ पे इंकोड है। प्राइसिंग पे हम जाएंगे, अगर हम देखना चाह रहे हैं पेड मेंबरशिप लेना चाह रहे हैं तो वो कौन कौन सी है। देखें ये वाली जो है ना ये यानी कि तीन डॉलर यानी कि बहुत ज़्यादा ये अमाउंट है, लाइक लाख के हिसाब से हमें पे करना पड़ता है। सो ये हमें तीन पैकेज बता रहा है यहाँ पे। सो इसमें से आपकी अपनी चॉइस है आप कौन सा करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं हाईली रिकमेंड करूँगी आप फ्री वाला अकाउंट जो है ना वो पहले साइन इन कीजिएगा, क्योंकि फ्री से हमें ये है कि आइडिया हो जाता है और उसके बाद फिर हम पेड पे चले जाते हैं। फ्री पे जाने के लिए भी आपने क्या करना है, ज्वाइन फ्री पे क्लिक करना है और ये तमाम इन्फॉर्मेशन जैसे बायर अकाउंट की आपने एंटर किया ना, इसी तरह सेलर अकाउंट के पॉइंट ऑफ व्यू से अपने तमाम इन्फॉर्मेशन उसी तरह जो है ना वो एंटर करके ना तो एग्री एंड रजिस्टर पे क्लिक करेंगे ना तो आपके पास एक कोड आएगा जो कि आपकी ईमेल पे आएगा, इसी ईमेल पे जो आपने एंटर की होगी। तो उसके बाद उस कोड को यहाँ पे पेस्ट करके तो आप सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट सेलर अकाउंट भी बन जाएगा। सो, मैंने आपको बताया कि buyer account and seller account जो है वो हम किस तरह से बना सकते हैं, वो आपको मैंने कंप्लीट क्लियर कट गाइड किया। जब आप अकाउंट बना लेते हैं ना तो उसके बाद जस्ट साइन इन पे जाके तो ईमेल और पासवर्ड आपने एंटर करना होता है। याद रहे ईमेल और पा, पासवर्ड आपको भूलना नहीं चाहिए। अगर पासवर्ड आपको भूल जाए ना तो उससे फिर मसला ये हो जाता है कि आपका अकाउंट यानी कि यानी कि ख़तरे में चला जाता है, दोबारा आपको अगेन अकाउंट बनाना पड़ता है और बहुत ज़्यादा वेरिफिकेशन करनी पड़ती है। इवन दो कि मेरे से एक टाइम पे ये मिस्टेक हुई थी तो मुझे बहुत टाइम लगा था इसको बैकअप करने में। सो मैं अपने स्टूडेंट्स को हाईली रिकमेंड करती हूँ कि जो मैंने मिस्टेक्स की हैं मेरे स्टूडेंट्स ना करें। सो बेसिकली वीडियो बनाने का मकसद ये था कि अकाउंट आप क्रिएट करें और as a buyer and as a seller it's up to you. Just आपको साइन इन कैसे करना मैंने कंप्लीट आपको गाइड किया। वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना मत भूलिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।